हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो एक्जाम ट्रेनर योट्यूब चैनल में आपका स्वागत है तो आज के इस सीरीज में हम बात करने वाले हैं पीछली परिच्छा पर अधारित रेजिनिंग के नंबर सीरीज के कोशनों की तो प्लीज आप हमारे इस एक्जाम ट्रेनर योट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ में वेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अप्लोड करें आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहा है चले ही स्टाट करते हैं कोशन की तरह बढ़ते हम लोग आज का पहला कोशन आपके सामने यह रहा आज का कोशन आपके सामने 41 नंबर कोशन है और इसे पाले हम लोग जो है 40 नंबर कोशन तक जो है कोशनों को देख चुके हैं प करना होगा आपका इसका logic ढोड़ना होगा और किस logic से आपका answer आएगा आप ढोड़िए और इसको थोड़ा सा आप प्रैक्टिस परयास कीजिए ठीक है तो इस question का right answer आएगा 39 यदि आपका answer 39 आ रहा है तो बिल्कुल सही है and is question का right answer option number C अब इसकी डिटल्स logic देखते हैं क्या है logic तो इस question का logic है कि 9 से 11 कैसे बना 2 8 करके 11 से 15 कैसे बना 4 8 करके और 15 से 23 कैसे बना 8 8 करके तो हम यह कह सकते हैं 2 के power 1 2 होगा 2 के power 2 यानी 4 होगा और 2 के power 3 यानी 8 तो जो next होगा 2 के power 4 यानि की 16, 23 में और 16 8 करेंगे, तो यह आपका 39 हो जाएगा, जो की answer था option number C39, clear, यह logic आपको समझ में आ गया, next question की बात करते हैं, जो की 42 number question है, 7, 9, 13, 21, और next question mark, अब इसमें आपको 31 दिया है, 35 है, 32 है, 37 है, अब इसमें आप logic ढोड़िए, और इस logic के अनुसार, आपका answer आएगा 37, जो की option number D है, यानि इस question का right answer है, D, option number 37, option number D है, 37 आपका right answer है, अब आएए इसका logic की बात करते हैं, तो 7 से 9 यानि की plus 2 हुआ, 9 से 13 यानि की plus 4, और 13 से plus 8 यानि की 21, और 21 से plus 16 यानि की 37, इस तरीके से आपका answer क्या आज आएगा 37, देखिए, कैसे, 7 से 2, 8 करेंगे 9 होगा, 9 में 4, 8 करेंगे 13 होगा, और 4, फिर आपका, वही चीज सेम question था, ठीक है, वही इसी pattern पे 2 के power 1, 2 के power 2, 2 के power 3, और 2 के power 4, तो 16 और 21, 37 जो की answer आपका option number D हो जाएगा, इस question में, next question की बात करते हैं, जो की 43 number question है, 33, 28, 24, और next question mark उसके बाद 19, 18, अब यह संक्या घट रही है, यानि कि decrease हो रही है, यानि minus आपको करना होगा, तो आप इसके logic, आप इसके logic को ढूड़े, और उस logic से आपका answer यदि 21 आ रहा है, question mark है जगापे 21, तो आपका answer है option number D, ठीक है, option number D आपका सही है, अब आईए देखते हैं, क्या इसका logic था, तो 33, 28, 24, 21, 19, 18, इसमें आपका 33 से minus 5 किया हमने, 28 होगा, 28 से minus 4 किया, 24, और 24 से 3 minus किया, तो 21, 21 से 2 minus करेंगे, तो 19 अभी आ जाएगा, और 19 से 1 minus करेंगे, तो 18 आ जाएगा, इस तरीके से आपका answer आएगा 21, clear, तो यह था इसका logic, यानि कि एक जो है, संख्या decrease हो रही थी, तो एक-एक minus घटता भी जा रहा था, minus तो कर रहे थे, 44 नंबर question है, 2, उसके बाद question mark, फिर 42, फिर आपका 132, 402, और 12, 12, अब इन question के answer यहाँ पे 2 के बाद question mark दे दिया, फिर आपका 42 अजानक संख्या बढ़ गई, फिर 132 और भी बढ़ गया, यानि कि यह बहुत जारा, बढ़ जारा है, बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, तो आ फिर आप logic लगा पा रहा है, तो इसका answer आएगा 12, यानि कि option number D सही है, option number D सही है, अब आई यह बात करते हैं, D कैसे सही है, D कैसे होगा, आप देखिए, 2 से 3 में गुड़ा करें और 6 8 करेंगे, तो 12 से 3 में गुड़ा करेंगे, और 6 8 करेंगे, तो 42, उसके बाद 42 में फिर 3 से into करेंगे, 6 8 करेंगे, तो 132, और 132 में 3 से into करेंगे, और 6 8 करेंगे, तो यह आपका आएगा 402, 402 में हम 3 से into करेंगे, प्लस 6 जोड़ देंगे, तो यह आपका आएगा 12, जो कि इस question का answer था, आपका 12, यानि कि 2 से into 3 करना था, और plus 6, यानि into 3, plus 6, into 3, plus 6, यह आपकी series है यानि इस question का right answer है 12 जो की option number कौन सा था option number था D next question की बात करते है जो की 45 number question है 2, 15, 4, 12, 6, 7 उसके बाद दो-दो question mark है अब इन question मार्कों में आपको क्या करना है तो alternate चलना पड़ेगा आपको थोड़ी किसी help कर दिया हमने alternate चलना है और आपको answer ढूड़ के बताने इसका answer कितना होगा ठीक है इसका answer जो 8-0 आएगा आपका answer सही होगा यहाँ पर 8 होगा और यहाँ पर 0 होगा option number 20 ही होगा अब आज इसका logic क्या है तो 2 से 4 पे चले प्लस 2 हुआ 4 से प्लस 2 करेंगे तो 6 हो जाएगा 6 से प्लस 2 करेंगे तो यह आपका 8 यहनि कि इस alternate में आपका प्लस 2 हुआ उसके बाद उपर से बात करें हम लोग तो 15 से 12 में चले माइनस 3, 12 से 7 कैसे बनेगा माइनस 5 होगा और 7 से फिर 3, 2, 5, 2, 7, माइनस 7 करेंगे तो यह 0 यहनि 8 और 0 आपका अंसर आएगा लोजिक समझ में आ गई चलिए नेक्स वोशन की बात करते हैं जो कि 46 नमबर क्वेशन है 3, 12, 48, 192 और क्वेशन मार्ख हमें दिख रहे कि संख्या आचानक बढ़ती जा रहे है इसका मतलब इसमें इंटू का कंसेप्ट होगा आप इंटू का कंसेप्ट लगाए तो आपका आंसर क्या आना चाहिए 7, 6, 8 यदि 7, 6, 8 आपका आंसर आ रहा है तो बिल्कुल सही आंसर है यानि ओप्शन नमबर C सही होगा अब यह इसके डिटेल्स लोजिक की बात करें तो 3 से 4 में इंटू करेंगे 12 होगा और 12 से 4 में इंटू करेंगे 48 होगा 48 से 4 में इंटू 7, 6, 8 यानि कि 4 से गुड़ा खरते चले हम 3 गुड़े 4, 12 गुड़े 4, 48 और 48 गुड़े 4, 192 गुड़े 4 तो आपका आंसर आएगा 7, 6, 8 जो की ओप्शन नमबर था C, ओप्शन नमबर C था 7, 6, 8 तो यह था इस प्रशन का लोजिक, नेक्स प्रशन की बात करते हैं जो की 47 तालिस नमबर कॉश्चन है 1, 1, 2, 6, 2, 4 उसके बाद कॉश्चन मार उसके बाद 7, 2, 0 अब इसका आंसर क्या हो जाएगा अब इसमें आप लोजिक ढूड़े और इसका आंसर खोजिए कि इसका आंसर इन चारों अप्शनों में कौन सा होगा तो इसका आंसर होगा 1, 2, 0 जो जो कि इस कोशन का राइट आंसर है 1, 20 यानि आप्शन नमबर D अब इसके लोजिक की बात करें हम तो 1 से 1 में इंटू करेंगे 1 होगा 1 से 2 में इंटू करेंगे 2 होगा और 2 से 3 में इंटू करेंगे 6 होगा यानि 1, 2, 3, 4, 5, 6 इस तरीके से ये लोजिक बढ़ता जा रहा है तो 24 में 5 से गुड़ा करेंगे 120, 120 में 6 से गुड़ा करेंगे 720 जो की आंसर है आपका 1, 2, 0 यानि की 120 आपका राइट आंसर होगा किलियर है चलिए नेक्स कोशन की बात करते हैं जो की 48 नंबर कोशन है 4, 6, 9, 13, 1, 2 और उसके बाद आपको आगे नेक्स बताने हैं ये 13 से एक बटे 2 है 4 है 6, 9 उसके बाद 13 से एक बटे 2 है यानि साड़े 13 उसके बाद फिर आपके बढ़ता जा रहा है अब इसमें आपको लोजिक ढूड़ना है आपको आउट स्वाल करना आप ट्राई कीजिए कि किस लोजिक से आपका अंसर आएगा C यानि कि 20 सही एक बटे 4 आपका अंसर आएगा उप्सन नंबर C किस लोजिक से आया आए ये लोजिक की बात करते हैं हम लोग तो जो सिरिंकला दी गई है 4 6 9 13 से एक बटे दो उसके बाद 20 से एक बटे 4 कैसे आएगा तो 4 से 6 लाने के लिए हमें 3 बाइ 2 से इंटू करना पड़ेगा यानि 2 त्याई 6 4 गुड़े 3 बटे दो तो ये क्या हो जाएगा 2 से 4 कटेगा 2 दूनी का 4 दो त्याई 6 फिर 3 बाइ 2 तो ये आपका 9 हो जाएगा फिर इंटू 3 बाइ 2 यानि कि डेढ़ गुना करेंगे हम 1.5 1.5 से गुड़ा करें तो भी आपका आंसर आ सकता था तो इस तरीके से इसका आंसर आएगा 20 से एक बटा चार के लिए चलिए नेक्स वेशन की बात करते हैं जो कि 49 नंबर कोईशन है क्या है 49 नंबर कोईशन 2 8 18 32 उसके बाद कोईशन मार उसके बाद फिर आपका 72 उसके बाद 92 अब इन सभी में आपसनों की बात करेंगे तो कौन सा आपसन आपका सही होगा आप लोजिक यह कोईशन में आपका आंसर आएगा 50 जो की आंसर है अपसन नंबर डी यावशन नंबर डी सही है 50 तो आपका राइट आंसर हो जाएगा डी अब ऐस कैसे होगा आइए चेक करते हैं तो 2 8 18 32 50 72 98 कैसे होगा 50 इसको चेक करें हम तो 2 से 8 यानि कि प्लस होगा 8 से 10 यानि 8 18 य यानि 32 और 18 करेंगे तो 50 होगा और 50 में फिर 18-4 22 यानि 72 हो जाएगा और 22 में फिर प्लस 4 करेंगे तो 26 जो की 98 यानि इस तरीके से इस question का right answer होगा 50 जो की answer था option number D अब बात करते हैं आज के 50 question की यानि की हम लोग 50 number question 50 question कवर कर लिए अब question है 8 80880 उसके बाद question mark 137280 अब यहाँ पर क्या होगा अचानक संक्य जो है बहुत ज्यादा बढ़ रही है इसका मतलब इसमें भी आपका into का roll है अब इसका answer क्या होगा यह आपको check करना है यानि कि इसका answer होगा 10560 any option number B सही है अब यह कैसे B सही है आईए इसे देखते हैं इसके logic की बात करते हैं हम लोग तो जो शरिंखला दी गई है 8080 उसके बाद यह 10560 और यह कैसे आएगा 10560 उसके बाद दे दिया गया 137280 अब देखें 8 से 10 में into करें तो यह आपका 80 बन जाएगा 80 से 11 में into करें तो आपका 880 बनेगा और 880 में 12 से गुड़ा करें तो यह 10560 बनेगा और 10560 में 13 से गुड़ा करें तो यह बनेगा 131,37280 तो इस question का जो right answer है क्या था 10560 जो की option number B था ठीक है तो यह था इस प्रस्ण का logic पारले 10 से इंटू उसके बाद 11 फिर उसके बाद 12 उसके बाद 13 तो यह इसका logic था तो उमीद करते हैं वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा यदि अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करें और जो भी आपको सुझाओ देना आप कमेंट के माधिम से हमें अपनी सुझाओ दे सकते हैं तो प्लीज आप इस exam trainer योटूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अप्लोड करें